दुद्वार का नजीक कल्यानपूर मा फरी मेघरा जाने बैटिंग कल्यानपूर मा वहली सवार थीज भारे वर्साद जनकारणे वर्सादी पानी परीवर्या कल्यानपूर जता भाटिया नजीक भोगात गामना हाइवे पर वर्सादी पानी परीवर्या चर पहली सवार्थी ज त्यार सुधी माँ पांश थी बधू इंच वर्साद बर्शयों चर्ण वर्साद न कारणे हाईवे नजीक ना गाम माँ पानी परीवड़या कई शकाए के आगिवा प्रकार्नी स्थीतीनी आगे निर्माण थयुँ ची एर दोधं मार वर्साद वर्शयों चे अने तेना कारणे क्याक्ने क्याक पाटिया तंका झाति बधू संपर्णा पांश परीव assembly प्रहाइसकरीश आप जिया सीधा द्रश्यों के एक भाई जेछे कितले घुटन सुधी पानी भराया चे अब प्रकार्णी स्थितिन निर्मान यहां भाट्या तरफ जवानों मार्ग जेछे आज के लिए जहां पर एक्स्ट्रेमली हैवी रेनपॉल के वार्निंग और साथ में रेड एलर जारी है वो डिस्टिक है भरुच सूरत नवसारी बलसाड दमन और दादरा नगर हवेली जहां पर एक्स्ट्रेमली हैवी रेनपॉल की वार्निंग और साथ में रेड एलर जारी है और वही रेनपॉल की बात करेंगे तो बडोद्रा चोटा उदैपूर नर्मदा डांग और तापी के लिए वही रे हारे जारी है और डेटू की बात करेंगे तो बड़ लिए जहां पर एक्सिछिब एक्स्ट्रेमली हईवी रेनपॉल की वार्निंग और साथ में रेड ड़र जारी है वो डिस्ट्रिक है नोसारी, बलसाड, तमन और दादरा नगर हवेली और जहां पर भेडरी है वही पॉल की वार्निंग है वो डिस्टिक है एहमदाबाद आनंद पंच महल दाहोद मैसागर बडोद्रा छोटा उदैपुर और नर्मदा डिस्टिक सामिल है जहां पर हैवी रेनफॉल की वार्निंग और साथ में एलो एलर जारी है और डे थ्री की बात करेंगे तो डे थ्री के लिए जहां पर एक्स्टिमली है वी रेनफॉल की वार्निंग और साथ में रेडे लर जारी है वो डिस्टिक है नौसारी वलसाड दमन और दादरा नगर है वेली और जहां पर भेरी रेनफॉल की वार्निंग है वो डिस्टिक सामिल है और जहां पर हैवी रेनफॉल की वार और दादरानगर है वेलि और जहां पर हैवी रेणफाल की वार्निग है वो डिस्टिक सूरत डांग और तापी डिस्टिक जहां पर हैवी रेणफाल की वार्निंग मैं आयलोला जा रही है? और सवराष्ट और कच्छी रीजन की बात करेंगे तो आज के लिए जहां पर extremely heavy rainfall की warning और साथ में red alert जारी है वो डिस्टिक है राजकोट, जामनगर, पोरबंदर, जूनागर, भावनगर, द्वारका और गीर स्वमना डिस्टिक सामिल है जहां पे extremely heavy rainfall की warning और साथ में red alert जारी है और जहां पे very heavy rainfall की warning और साथ में orange alert जारी है उसमें सवराष्ट और कच्छ के सारे डिस्टिक कबर है जहां पे heavy to very heavy rainfall की warning है सोमनाद के लिए एक्स्तिम्ली हेवी रेनपॉल की वार्निंग है और साथ में चाहर रही है और इसके लवा जो सरी तुरक्श के वहांपर एऽ वहांपर है W hempodu अरंज अलण ज़ रही है and A Nim60 की बात करेंगे टो दे تھरी के लिए अम्रेली और गीर सोमनाद के के लिए और भावनगर के लिए वह रावनेग के लिए और और जारी और जा रही है और गीर सोमनात और दीव के लिए rin fall की warning और साथ में Elio alert जा रही है और thunderstorm की बाद करेंगे तो आने वाले पांच दिनों के लिए गुजरात state के सारे district कबर है जहां पर thunderstorm के warning है और फिसरमेन warning की बाद करेंगे तो आने वाले पांच दिने के लिए पूरे गुजरात कोस्ट के लिए fissermen के warning है और जो जो इंड की स्पीड होगी वो 45 से 55 km और साथ में जो गश्टी विंड होगी वो 65 km के आसपस रहने का पुर्वान मान है आज के लिए एक आफसो ट्रफ साउथ गुजरात पे परसिस्ट कर रहा है और एक जो सियर जोन पैटर्म था वो कल जो 20 डिग्री नॉर्थ लेटिटूट पर जो जो शिप्ट होकर 21 डिग्री नॉर्थ लेटिटूट पर बना हुआ है जिसके कारण आज आज के लिए जहां पर जिन डिस्टिक में एक्स्ट्रेमली रेंफॉल की वार्निंग और साथ में रेड अलट जा रही है एमताबाद डिस्टिक के लिए आज हैवी रेंफॉ की वार्निंग और साथ में थन्डे स्टॉर्म की वार्निंग है अब पूरे गुजरात स्टेट की बात करेंगे तो प्लस पांच परसेंट एबफ से नॉर्मल से ज्यादा बारिस होई है और तीन सो एक मिली मेटर बारिस रेकॉर्ड हुई है एक जून से आज तक और नॉर् करेंगे तो 285.4 रेंफॉल रेकॉर्ड हुआ है एक जून से लेकर अब तक और नॉर्मल के हिसाफ से 359 होना चाहिए तो गुजरात रीजन में माइनस 21% नॉर्मल से डिफिसेंट है और सौराष्ट रीजन के लिए 319 मिलीमीटर रेकॉर्ड हुआ है एक जून से अब तक औ और नॉर्मल के हिसाफ से 228 होना चाहिए और परसेंटेज में देखा जाए तो एक जून से आज तक के लिए सौराष्ट रीजन में नॉर्मल से प्लस 40% रेंफॉल जादा होगा है पानिली गाम में पन धोदमार वर्साद वर्सादना कारणे नदी मां त्रोन लोको तना आया चे त्रोन लोको नू रेस्क्यू करवा मां आवी रहू छे अंडियारेफ नी टीम पानिली गाम जवार रवाना थाई चे कल्यानपूर पोलीस पन त्रोने व्यक्तियोंने बच्चाववा मांटे मेहनत करी रही चे त्रोने प्रवा मां त्रोन लोको फसाया पोलीस पन त्यां पहुँची रहीचे दोडा नी मदद थी टाय ट्यूब नी मदद थी तेमने बच्चावान उप्रायतन चाली रहो चान। लगभग अडधु गाम पाणी माँ होवा नो सर पंच नो दावो चाली तो कल्यानपुर्णो मालेता गाम जे पाणी नी अंदर अत्यारे चे ने चला 35 वर्ष माँ आ प्रकार नो पूर लोकोए नथी जोयू मानस आखा डूबी जा एटला पाणी भरायला चे तो रस्ता पर पाणी चे घर माँ पाणी चे दुकानो नी अंदर पन पाणी चे गाम ना लोकोए पाणी नी वच्चे जेम तेम करीने जीवन पसार करी रहा चे तो द्वारकाना कल्यानपूर तालुकामा फाट्याजी विस्तिती कल्यानपूर तालुकानो रावल गामे धोध मार वर्षाचे अने करस्ता जर मगना चे रावल गामे आवेल शाड़ाना ग्राउंड सुधी पाणी भराया चे न कल्यानपूर तालुका मा धोध मार वर्साद ना कारणे जन जीवन प्रभावित थे उचे तो देवभूमी द्वार का टंकारिया गामे पन धोध मार वर्साद जना कारणे घर मा पाणी घुसे आँछे कल्यानपूर पंथक मा ग्यार इंच करता वधु वर्साद टंकारिया गामने बान माली थे उचे कल्यानपूर तालुका मा आभ फाटता जन जीवन प्रभावित थे उचे टंकारिया गामे इतिहासनों सवथी वधु वर्साद खापके हो चे अत्यारे आप जोई शको चे के द्रश्यों मा रस्ता बस्टेंड बधूच पाणी मा चे घरमा पण पानी चे अने अरधा-अरधा घर पानी नि अंदर डूबी गाए चे तो घरमा पाण त्रोंथी चार फूर्ट चे टला पानी भराईला चे लोको धाबा उपर क्याक आश्रोल ली थो चे कोईना बै मानना मकान होई तो त्या आश्रोली ने लोको बटाचा वधू वर्साद टंकारियामा पड़ियो चे अने जनाकारणे आखु गाम जे चे आखा गाम ने बानमा ले लिधू चे कल्यानपूर तालुकानू चे आ गाम टंकारिया जे इतिहास नो सौथी वधू वर्साद आहिया खापके चे बस स्टेशन पाणी नी अंदर गरकाव थे गयो चे घरमा पाणी घुसी गया चे अने घरमा लगबग त्रॉन थी चार-चार फूट चे अटला पाणी चे आप जो शकोचों के घर नी अंदर नी आ परिस्तिती चे खाटला ढाड़ी अने खाटला उपर लोको बैठा चे घरमा जे पन मानसो अडधा डूबी जा एटला पाणी भराईला चे आवा मा क्या बैसो क्या सुवो जिवन जरूर्यात नी दिन चर्या सवार थी लई अने राज सुधी नी एक क्या के विरिते करवी रसोई की विरिते बनावी चा पाणी नी व्यवस्ता की विरिते करवी लियानपूर्ब मा आभ फाटियुचे भाटिया गाम मा जल बंबाकार नी सिती चे अनेक दुकानों मा पाणी फरी वड़्या चे गया अठवाडिये पन आज परिस्तिती हती अने फरी एक वखाती जब परिस्तिती नी निर्माट थाउँचा तो आंगे जब दू अपडेट मेडविशू ग्राउंड जीरो पर थी मुकुंद बारा सहयोगी चे अने तेओ पन गुटर समा पाणी नी वच्चे चे अने आविस्तार चे द्वारका रोजी मुकुंद नी संधिया वाजकरो में तो देगुमी द्वारका धिलाना परियानफूर का लोगाना भातिया गामें आभू भातिया जेविस्तिती चुमाटने चिद्धा द्रस्यो बताव निकोशिस करी यूस 18 गुजराती हल ग्राउन शीरो पर पहुंचियो छे आजे भातिया गामनी जे एंट्री गेट चे तेनी बाजूमा आविल्याद दुकानों चे दुकानों मा हल दस्मस्ता पाणी ना पूर आवी चुकिया चे आप बिजी तरफ द्रस्यो जोई सोगोचो वोठन समा प जै बलकुल परंटु मुकूंद चिला एक अठवारिया थी लगभगाज परिस्ति थी द्वार्का मां जे दिते वर्साद वर्सों चे अने पाणी ना वहन सतत वही रहा चे कल्यानपूर मां सतत छेला त्रों चार दिवसी लगभगा प्रकार नी परिसेती द्वार्का मां जे दिते वर्साद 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 व बिल्कुल तो बजार अत्यारे नदी मा फेरवाई गयू छे स्थानिक लोकोनी शोहाल छे काया काया गामों बाप्रकार्णी परिस्तिती छे इसन दो बाते हो जो स्थानिक लोकोनीू अची स्थानिक लेह की शोहाल चाया गामों बाते हुआ है जी मुकुंद जो शेहरी विस्तार ना आवा, टाउन विस्तार ना आप्रकार ना हाल होई, जियां बजार नदी बनी गई होई, तो समझी शकाई छे के खेतरों ना शूँ हाल थाया हशे, मुकुंद खेती ने पड़ मोटू नुकसान पहुंचियो हशे आवा माँ? जी मुकुत अपनी बासे थी पन समझवाई ची रहा चे क्या विस्तार काया प्रकार नो चे शूँ नीचान वड़ों विस्तार चे एटला माटे चला त्रोंचार दिवस थी, त्या पाणी भर आईला चे ने सतत पाणी नू वहन त्या थी वही रहूँ चे? संध्या वद्रकरीय तो भाटिया गाम में जोर कोज मार चे द्वार्वाऊाई वाच्च्चार थी, जी उपर वास्माँ भारे वर्ष्ताजना कारे लोखों कही नहीं प्रथमों पाणी बात्या माँ बूचि युदा वाच्चित वाच्चित करों अपनी अस्पास लोगों पूर जी परिस्टी तरह श्तित तुिए जुटमा खालती टेंग शोयरी ना जन्म गांवेस से अर्षटाओ उच्छे जँ तुछ थेलए जुटना विश्तर में पाहिक जोयरी तुरी ना जन्म गांवा से ना जन्म कुरला हुच संदर्वल जो फाण रेंगिश्तर दुक कर परिस्टी चे गाम्मा केटला लोको रहे चे घर नी इशों परिस्टी बिलकुल मुकुंद अपनों अभार वारी साते जुड़ा वा बदल तौपे जोयू के कल्यान पुर्ना भाटिया मा शुरू परिस्टी चे आब फाटिया परिस्टी चे बजारों ना द्रश्यों चे तो घर ना हाल केवा हश है